नमस्कार साथियों साथियों आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। जो ये PV होता है साथियों, purchase volume, जो पहले हुआ करता था business volume, तो ये चीज होती क्या है आखिर, इसकी सच्चाई क्या है, ये कैसे निकाला जाता है, क्या कुछ होता है, मैं सब आपको आज इसी वीडियो में बताने वाला हूं। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है आपके लिए और आपकी टीम के लिए, क्योंकि आपको भी हो सकता है आगे ये चीज समझानी पड़े, इसलिए मैं आपको हर एक डाउट क्लियर करने वाला हूं। कई लोगों के डाउट्स आते हैं इसको लेकर के कि कितना परसेंट होता है, क्यों ये परसेंटेज निकाला जाता है, भाई डीपी का ही परसेंटेज हमें क्यों नहीं मिल जाता, PV का परसेंटेज क्यों मिलता है, तो ये सब कुछ मैं आपको आज बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को अंत तक तो जरूर ही देखिएगा। तो बात करते हैं purchase volume की या PV की। तो साथियों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, जब भी कोई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होता है तो उसमें रेट्स कहां कहां पर होती है, क्या क्या हमें ध्यान रखना पड़ता है। भाई कंपनी जब कोई मैन्युफैक्चरिंग कर रही है किसी चीज को, तो सबसे पहले तैयार होती है उसकी कॉस्ट। कॉस्ट यानी कितनी लागत में वो चीज तैयार हुई है। अब साथियों वह कितनी लागत में तैयार हुई है प्लस उसको सेल करने के लिए क्या-क्या खर्चा आएगा, वो सब मिला के तय होती है उसकी डीपी रेट या सेल प्राइस उसकी तय होती है। यानी प्रोडक्ट की लागत आई प्लस उसके प्रचार में कितना खर्चा होगा और उसके प्रसार में कितना खर्चा होगा, यानी एडवर्टाइजमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन दोनों में जितना खर्चा होगा और प्लस कंपनी का खुद का प्रॉफिट मिला के वह सब मिला के हो जाता है सेल प्राइस, यानी उस प्रोडक्ट की सेल प्राइस। साथियों फॉर्मूला फिर से आपको मैं बता देता हूं, स्क्रीन पर आपको दिखेगा, कॉस्ट प्लस कंपनी का बेनिफिट, प्रॉफिट जिसको कह सकते हैं, प्लस प्रचार का खर्चा प्लस प्रसार का खर्चा बराबर सेल प्राइस। अब इसमें PV कहां आएगा? PV वह होता है जो कॉस्ट लगने के बाद में, प्रोडक्ट की कॉस्ट होने के बाद में जो भी खर्चा होता है वो माना जाता है PV, क्योंकि Direct Selling सिस्टम में प्रचार प्रसार का पैसा खर्च नहीं होता है, इसलिए प्रचार प्रसार का खर्चा जो खर्चा बच जाता है वह और कंपनी का प्रॉफिट मिला के बन जाता है PV. तो अब ये जो PV है इसमें क्या क्या है, एक तो कंपनी को खुद को प्रॉफिट लेना है और हमें भी प्रॉफिट देना है, क्योंकि प्रचार प्रसार कौन कर रहा है, हम कर रहे हैं। तो साथियों ये होता है PV. अब PV में से कंपनी अपना प्रॉफिट निकालने के बाद में आपको देती है 45%। क्यों 45% देती है? 50-50% का भागीदार बनाना चाहिए, 50% खुद ने ले लिया, 50% हमें दिया। लेकिन साथियों इसमें होता क्या है कि कंपनी पिकअप सेंटर तक माल पहुंचाने की जिम्मेदारी खुद लेती है, इसलिए 5% पैसा वहां पर खर्च हो जाता है। तो पिकअप सेंटर जो भी हमारे आसपास है वहां तक सामान जो पहुंचता है उससे 5% पैसा खर्च हो गया, तो बचा 45% और वह हमें बांट देती है। अब 45% भी सभी को नहीं मिलता है साथियों, क्योंकि जितना आप टर्नओवर करेंगे उस हिसाब से, क्योंकि हमें किस लिए कंपनी में ज्वाइन किया गया है, ताकि हम कंपनी का प्रचार कर सकें, क्योंकि प्रचार का पैसा बच रहा है वही तो हमें बट रहा है, तो प्रचार हम जितना करेंगे उतना ही तो पैसा मिलेगा। अब यूं तो नहीं है मैंने सिर्फ एक प्रोडक्ट खरीदा, मैंने उसको कोई प्रचार नहीं किया और मुझे 45% मिल जाए, क्यों?
क्यों मिलेगा मुझे? हमारे ऊपर वाले लोगों को मिलेगा, क्योंकि उन्होंने प्रचार किया है साथियों। इसलिए हम अपना जितना आउटपुट देंगे, हम जितना प्रचार करेंगे, उस हिसाब से कैलकुलेशन के हिसाब से हमें वह सब कमीशन मिलेगा। तो आपको आज ये तो समझ में आ ही गया होगा कि PV क्या होता है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूं साथियों, कंपनी की कॉस्ट प्लस PV बराबर सेल प्राइस। और PV में क्या क्या होता है? कंपनी का प्रॉफिट, हमारा प्रॉफिट, हमारा जो कमीशन है, और प्लस प्रसार का खर्चा। इसी में ही साथियों कई सारी कंपनियां जो Direct Selling कंपनी है झोलझाल कर लेती है, प्रोडक्ट की रेट को बढ़ा देती है, इससे कंपनी खुद अच्छा प्रॉफिट ले लेती है और PV भी हमें ज्यादा दिखा देती है, लेकिन उसको कमीशन कम देती है। या कई लोग प्रोडक्ट की रेट बढ़ा देते हैं, PV बढ़ा देते हैं और फिर कमीशन आपको ज्यादा दे देंगे, यानी आप ही का पैसा आपको रिटर्न कर देंगे। यानी कंपनियां तो कई सारी झोलझाल कर ली है, लेकिन आरसीएम की आप जब रेट्स देखोगे तो आप समझ जाओगे कि इसकी रेट्स तो मार्केट से जेन्युइन है। तो साथियों ये एकदम एथिकल तरीके से काम करती है, लीगल तरीके से काम करती है। साथियों दिक्कत ये भी है साथियों, देखिए आप दूसरी Direct Selling कंपनियां आटा चावल तेल ये नहीं ला पाई, लेकिन आरसीएम लेकर आ गई है साथियों। ये जो आटा तेल चावल होता है इसमें PV कम होता है, क्योंकि इसको इसकी रेट ज़्यादा बढ़ा नहीं सकते हैं, मार्केट से इसकी रेट बराबर रखनी पड़ती है। मार्केट की जो आटा तेल चावल वगैरह जैसी घरेलू चीज़ें होती है इसका भी मार्जिन कम होता है। यदि आप रिटेलर वगैरह से पूछोगे तो उसका मार्जिन बहुत ही कम होता है, क्योंकि ये डेली यूजेबल चीज़ है, इसमें मार्जिन नहीं मिलता है। ये बस एज अ प्रोडक्ट है जिससे ग्राहक बढ़ते हैं, उनके कस्टमर्स बढ़ते हैं। इसलिए Direct Selling में भी ऐसा ही है, हर किसी की हिम्मत ही नहीं है आटा तेल चावल अपने Direct Selling सिस्टम में लाने की, लेकिन आरसीएम लाती है ताकि आपको कोई भी सामान मार्केट से ना खरीदना पड़े, आपको केवल आरसीएम से ही आप सब खरीद सके। इसलिए इसमें थोड़ा PV भी कम होता है। कई लोग कहते हैं PV बदलता क्यों रहता है? अरे भाई कॉस्ट बदलेगी तो PV भी तो बदलेगा। भाई अगर कंपनी किसी चीज की कॉस्ट बढ़ा रही है क्योंकि उसका जो कच्चा माल है उसकी कॉस्ट बढ़ गई होगी, जब वह कॉस्ट बढ़ जाती है तो PV को भी बढ़ाना पड़ेगा ना, ताकि आपका जो कमीशन है वो भी बढ़ सके और कंपनी के खर्चे भी निकल सके। साथियों ये सब तो क्या है कि कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग का प्लानिंग होती है, ये सब हमारे बस की बात नहीं है, क्योंकि ये जो कंपनी खोली है जिन्होंने वही सब ये कुछ कर सकते हैं। मैं तो आपको ये बताने आया हूँ कि भाई PV क्या होता है, आप बस इस PV को समझ जाइए। बाकी कोई डाउट हो तो आप कमेंट में जरूर लिखिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि आपके हर एक डाउट को निकाल दें। बाकी यदि कोई भी अभी भी आपको लगता है कि कोई झोलझाल है, कहीं कुछ है, तो आप हमें कमेंट में बताइए, हम उसका भी वीडियो आपके सामने लेकर के आएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।